वीडियो पर आही गए हो तो रुको और समझो आज हम रिव्यू दे रहे हैं Poco M5 4G का अगर आप Poco M5 4G फोन लेना चाहरे हो तो यह सबसे बेश्ट जगा है इस फोन का रिव्यू देखने के लिए क्योंकि इसमें आपको एक दो नहीं बल्कि चार चार रिव्यूर्स के जीवू और उनके पॉंट ओफ यू देखने को मिलेंगे और वो चार लोगों में होंगे टेक बर्नर, ट्रैक इंटेक और टेकनोलोजी ग्यान के मनोत सरू भाई और चौते होंगे हम भी आपको बताएंगे, प्लीजन निकाल करेंगे कि फोन आपके लिए बहतर है या नहीं है, इसको फोन लेना चाहिए और यह फोन क्यों लेना चाहिए आपको तो वीडियो पर आही गए हैं तो प्लीज वीडियो लास्ट तक ज़रूरू देखेगा क् को बता धर फोन लुक्स औंड कलर पर in-the-box content क्या-क्या है बटन थे लिए और सेंसर्स हैं कितने हैं camera and backpanel or display तरे टाइप वेट थिक्नेस हैंडी है कनी कितनी है में मुझी इतनी है प्रोसेसर कितना है करिक्टिविटी क्या है GPU software में operating system क्या है special features क्या without you score क्या है price क्या है जिससे आपको और बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा कि ये फोन आपके लिए सही है या नहीं तो चलिए आपके समय पैसे और मेहनत को बचाते हुए जल्दी से शुरू करते हैं तो सबसे पहले आपको कलर के बात करते हैं तो सबसे पहले आपको कलर के बारे में बता देते हैं पोको यलो आइसी ब्लू और पावर ब्लैक नाम से ये तीन कलर के फोन आपको मिलेंगे और फोन के लुक्स के बारे में टेक बरनर कहते हैं मस्त है रफ लेदर फिनिश है और ब फोन मेलेगा पावर अडेप्टर मेलेगा 22.5 वाट का आपको अडेप्टर मेलेगा सिम्पल प्रोट्रेक्टिव कावर है क्वालिटी अच्छी है यूस्ब टाइप-C केबल सिम एजेक्टर टूल यूजर गाइड वारंटी कार्थ बॉक्स कॉंटें के सब लोग क्लियर है को दिक्कत नहीं इनको बटन पॉर्ट सेंसर की बात करते हैं तो आपको पावर बटन और वॉल्यूम रॉकर इन राइट साइड आपको मिल जायागा सिम ट्रे इन लेप साइड एंड स्पीकर ग्रिल माइक एंड यूस्बी ताइप-C स्लोट फॉर चार्जिंग आपको आपको मिलता है जो कि यह फोन एक अच्छी क्वालिटी का और पुट देगा यह गारंटी है इसी का सर्टिफिकेशन मिला है इसको बटन पोर्ट सेंसर के बारे में टेक बनुर करते हैं कि सभी सेंसर हैं फेस अनलॉग एंड फिंगर प्रिंट अनलॉग सेंसर बहुत अच् ठीच पैनल की ईए ट्रिपल कैमरा सेट अब को मिलता है 50MP प्राइमरी कैमर आपको मिलता है माइको रवंडेक्ञर הमिश Republican Carney 되지 प्राइस पॉंट पे 50 मेंगापीक्सिल कि तगला है, 50 मेंगापीक्सिल की डीटेल भी नजर आती है, जो यह फोटो कीछकर के क्लिक कर देखते हैं वह बहुत अच्छे सेडियरिटी आती है क्लर को बहुत अच्छे से डि memes करता है वहीं पर ट्रैकिंटेक बोलते हैं कि टेक्स्च्चर प्लास्टिक बैक पैनल है लेदर टेक्स्चर होता है और आपको मैट फिनिश में आपको देखने को मतलब कवर लगाने की ज़रूद नहीं है आपको ऐसे फोन रखे मज़ा आएगा टेक्नोलीजी गयान का कहना है कि सेल्फी कैमरा क्वालिटी अच्छी है फ्रेंट कैमरा में पंच होल होता तो मज़ा आजाता है वहीं सभी एक ही बात की तरफ इशारा कर रहे हैं कि अगर पंच होल कैमरा में तो जादा अच्छा होता लेकिन फिर वी क्वाइट गूट चल जाएगा वहीं डिस्पले की करें अगर तो 6.58 इंच की आपको FHD IPS LCD डिसले आपको मिलती है 90 हर्ड का रिफ्रेश एट आपको मिलता है डिस्पलेशन आपको 2400 इंटू 1080 कॉर्निंग गॉरिला ग्लास 3 का आपको प्रोटेक्शन आपको देखना को मिलती है 400 निट स्पीक ब्राइटने से इसमें अच्छ अच्छी है आई कॉलिटी की डिसले एंड वियूंग अंगल बहुत अच्छ ब्राइट डिसले है फुल इप्लस और 90 हर्ड रिफ्रेश इस गुड कॉमिनेशन आपको रिफ्रेश रेट एवरेज बेजल है सब कुछ सही है मतलब वहीं पर टेक्नोलोजी ग्यान यानी महनों सारू कहते है कि बहुत बढ़िया है डिस्प्ले ब्राइटनेस विविंग अंगल गोरिला ग्लास 3 की प्रोटक्शन है फुल इसदी प्रस और 90 हर्ट का रिफ्रेश अच्छा कॉमिनेशन है सब सही है ड्रॉप टेस्ट भी किया उसमें ये फोन पास हो गया इनके अब बात क तक ने इस फोन का वेड करके देखा वो 202 ग्रैम मिला उनको और अधुपर टेकनोलोजी ग्यान यानि मननोचरून ने जो इस फोन का वेड करके दिखाया है वो 200 ग्रैम था यानि कि 8-2 ग्रैम का डिफ्रेंस चलताहा है अब बात करते है थिकनेस की फोन की थिकनेस आपको इसमें मिलती है 8.9 mm की वहीं पे इस फोन की तारिफ करते हुए Tech Burner बोलते हैं कि 5000 इमेज की बड़ी बैटरी के साथ में इस फोन को इतना पतला बनाया है ये बड़ी बात है और बाकि दोनों लोग इस बारे में कुछ नहीं कहते हैं हाँ उनके साथ स्लिम है अच्छा फोन है ये दरूर बोलते हैं फउन की हैंडिनेंस के बारे मैं बताया इसके बारे में बात क्रिंग याप को इस वारे में की challenge टेक बंते है ये कई सारे बारे में इसमें निकल को बाता बारे मेंगरे के बात करनेये तो आब का सिच मेमरी के बात करें तो ये फोन आपको दो वेरियंट में मिलता है, एक 4GB RAM, 64GB ROM के साथ, एक 6GB RAM, 128GB ROM के साथ में, तो आप अपने बजट यह साथ से जा सकते हैं, वहीं प्रोसेसर की बात करें, पहले मैं चीज़ क्लियर करदूं कि जो जिन चीज़ों पे या जिन परामेटर्स हम दूसरे का उपिनियन लेंगे, और अगर दुरुत नहीं पड़े की तो वहां पे हम उस चीज़ को छोड़ देंगे, क्योंकि वीडियो की डिरेशन लंबी होती जाती है, तो अब आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं, बात करते हैं, बात करते हैं, प्रोसेसर की, मेडिया कोई दिक्कत नहीं है कि Apex, Genshin, Impact and Asphalt Car Racing ये सारे गेम इनों नहीं इसमें खेल करके दिखने होगी, एक हैवी क्वालिटी के गेम माने जाते हैं, एक मिड रेंज स्मार्टफोन के लिए, और वो इसमें बहुत ही अच्छी तरीके से चल रहे थे, और हाईयर सेटिंग पे चल इसमें अच्छे से किया गया है, इसमें अब बात करते हैं, कनेक्टिविटी की, कनेक्टिविटी में आपको इस फोन में डूइल 4G वोल्ट सपोर्ट और वाइफाई डूइल बैंड यानि 2.4 गिगाहट 5G वाइफाई डूइल बैंड यानि 2.4G और 5G ये दोनों बैंड सपोर्ट मिलेंगे, ब्लूटूथ आपको 5.3 देखने को मिलेगा, कनेक्टिविटी के हिसाब से भी, तीनों लोग सेंब बलते हैं, कि सही है, GPU की बात करें, तो GPU आम माली G57MC2, ये GPU इसमें दिया गया है, ये ग्रैफिक कार्ड आप समझ सकते हैं, आसान भाशा में, ये ग् बात करें, तो एडिशनल टर्बो रैम अप्टू 2GB डिपेंड्स ओन मेमरी वेरियंट, यानि कि आपको एक वेरियंट ऐसा है, जो लेने पे आपको 2GB रैम एक्सपैंड आप कर सकते हैं, यानि कि 4GB, जो 64GB का जो वेरियंट है, वो नहीं, यानि 6GB, 128GB का जो वेरियंट है, आप 2GB की रैम बढ़ा भी सकते हो, और MicroSD कार्ड आपको, आप इसमें 512GB का डाल सकते हो, ये सपोर्ट करता है, 512GB, आयर ब्लास्टर इसमें देखने को मिलता है, ये स्पेशल फीचर है, ये आयर ब्लास्टर आपको देखने को मिलता है, कस्टमाइजबल रीफरेश रेट yah magic अपका यूज़ रीफरेश को गट बूति सकते हो, ताकि पक्चर क्यालिटी या डिसप्लेय का शर्म वह आपको बहुतर मिलसके, तीनो तीनों साथ इस बारे में बोलते हैं कि रीफरेश अरिफरेश कर सकते हैं, तो यही काम होनों और बात करते हैं, अन्तुतू स्कोर के Tech Burner में चेक करके बताया ये 3,70,000 प्लस इसका आंतुतू स्कोर जाता है Tracking Tech ने इसका जब चेक किया तो 3,67,945 इसको आंतुतू स्कोर बेंचमार्क गया था वहीं पे टेकनोलोजी ग्यान यानि मनोट साथ ने जब इसका आंतुतू बेंचमार्क किया तब 3,69,070 ये गया था तो बेंचमार्क अपने फोन का ही बार बार ना पेने तो अलग अलग बताएगा यानि कि 3,50,000 से उपर ही जाएगा यानि इस प्राइज रेंज में और आपका अगर हलका फुल का यूज है तो इस प्राइज ये तना भी काफी अच्छा है और एक चीज और इस प्राइज रेंज के जो फोन होते हैं उनका 250 या 280 मतलब 2,80,000 के आज पास ही रहता है इसका नी प्राइज रेंज के हिसाब से ये अच्छा बेंचमार्क है अब प्राइज की बात करें तो 4GB RAM और 64GB का वेरियंट आपको 12,499,000 के मिलता है वहीं पे 6GB RAM, वेरियंट आपको 60GB RAM, 128GB वेरियंट आपको 14,499 का मिलता है अब तीनों रिव्यूर्स का इस बारे में परस्पेक्टिव जाना बहुत जरूरी है क्योंकि ये वैली फॉर मनी है कि नहीं बहतर है, अब लास्ट में आता है परस्टेशिंग परस्पेक्टिव और हमारा कंक्लूजन जो हमको चाहिए ये फोन लें कि ना लें तो सबसे पहले चलते हैं टेक बरनर के पास, मैं टेक बरनर कहते हैं स्टैंडर्ड कैमरा फीचर सब ही है इसमें जो कि ये स्टैंडर्ड कैमरा फोन में जो फीचर होने चाहिए वो सारे के सारे हैं इसमें IP52 का सर्टिफिकेशन आपको इसमें देखने को मिलता है जो कि बहुत अच्छी चीज़ है IP Certification के बारे में जिन लोगों को नहीं पता उनको बता दूख कम शब्दों में कि ये आपको हलका सा water resistance के लिए आपको ensure करता है कि ये आप इस पे पानी हलका फुलका गिर जा तो कोई दिक्कत नहीं है फोन सहलेगा हलका सा dust proof भी होता है और वहीं पे अब बात करें मनोद सारू की तो मनोद सारू कहते हैं कि CPU थ्रोटल ग्राफ 92% जाता है यानि कि इस प्राइज रेंज के हिसाफ से देखें या इस से 45,000 बढ़ा करके भी देखें तो इतना CPU थ्रोटल नहीं जाता है ये चीज़ फोन को हैवी परफॉर्मर बनाती है गेमिंग एक्सपीरेंस अच्छा है और अल इट्स अ गुड बजट फोन अब बात करते हैं इतनी महनच किये तो अपने उपिनिन के बारे में बता दें आपको कि इस प्राइस रेंज में जो बेस्ट चीज़े होनी चाहिए एक स्मार्टफोन में वो सब इसमें हैं बात करने सारे के सारे परामेटर्स की तो मेन कैमरा डिस्पेर रिफ्रेश एट प्रसेसर सी जी पी यू अन्तु स्कोर लेटे से माई यॉए 13 बैक्टरी थिकनेस वेट सिंट्रे टाइप एंड मोस्ट अट्रक्टिव इस इडिजाइन बहुत बड़ी है और इस प्राइस में बच्चे के जान लोगे का फिर भी मैं एक चिस कहूंगा कि अगर इसमें पंचल कैमरा तो एक और सजेशन में आपको देना चाहता हूं कि अगर यह फोन आपको अच्छा लगा डिजाइन के हिसाब से तो मेरा सजेशन यह है कि आप 6GB RAM और 128GB ROM वाले वेरियंट को ही लेना क्योंकि इसमें आपको 2GB RAM का एक्सपेंशन आपको इसमें मिल जाता है आप इसमें एक्सप सस्ता मिल सकता है जो भी उस टाइम पर जो भी प्राइस चल रहा हो तो आप बिग बिलियन डेज की सेल सेवर लेंगे तो आपको यह सस्ता पड़ेगा तो आप वीडियो समात्ती की घोशना करते हैं और एंग तक देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद भ का समय भी बचेगा आपकी मेहनत भी बचेगी आपको दस जागे चेक नहीं करना पड़ेगा अला कि आप अपनी इंशुरिटी के लिए चेक कर सकते हैं लेकिन आपको इतनी भी मेहनत करने की ज़रूद नहीं है हम यह आपको साजी से बता देंगे तो बहुत जल्दी मिलें अगले फोन के साथ में अगले वीडियो में और जादा एनरजी के साथ में तो तब तक के लिए धन्यवाद नमस्ते आदाब